श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। आज की जो ये कथा है, ये एक जीवंत एक्सॉर्सिज्म का केस है जो मैंने देखा है, और ये उस ज़माने की बात है जब आप, हम हम सबका परिवार टीवी खोल करके बैठ जाता था। एक सीरियल आता था उस समय, राज पिछले जन्म का, जिसमें लोगों को हिप्नोटाइज करके आकाशिक लाइब्रेरी तक पहुंचा देते थे और फिर उनको पता चलता था कि इस जन्म में जो उनके साथ हो रहा पिछले जन्म में उन्होंने ऐसा क्या किया। तो किसी का पैर कटा हुआ है वो लिलीपुट बन गया, कोई अघोरी था पिछले जन्म में, इस जन्म में भोजपुरी एक्टर बन गया। मतलब इस तरह का वो कार्यक्रम था और उससे पूरा भारत इंस्पायर्ड था, सबको करवाना था ये जो भी था। और ये उस कालखंड की कहानी है जब मैं तंत्र के अलावा एक अल्टरनेट प्रैक्टिस करता था। ये प्रैक्टिस था क्रिस्टल हीलिंग का। कई बार आप लोगों को मैंने बताया है कि क्रिस्टल में एक ऐसी शक्ति होती है कि उसमें जो एनर्जी है वो आपकी यूनिलैटरल फ्लो करती है, मतलब एक दिशा में ही वो एनर्जी जाएगी। तो अगर आपको पता है वो प्रक्रिया जिसमें कि आप ऊर्जा को अपने शरीर में समाहित करके किसी और के शरीर में भेज सकते हैं, तो क्रिस्टल आपके लिए बड़े काम का चीज़ है। उस समय Aghor Tantra Rahasya नहीं था, मेरे तंत्र के बारे में लोग जानते नहीं थे, लेकिन जानते थे कि ये जानकार है, ये इन सब चीज़ों पर रिसर्च करता है। एक हमारा वेबसाइट हुआ करता था, अभी भी हुआ करता है, उसके माध्यम से लोग जुड़ते थे। मैं दिल्ली में एक आश्रम में रुका हुआ था और मेरे पास एक परिवार का फ़ोन आया। परिवार का फ़ोन आया इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उसमें आ, महिला पर प्रेत आता था और उसका जो पति था उससे परेशान था। तो मैंने दोनों से बात की। मैंने उसके पति को समझाया फ़ोन पर ही कि देखो, प्रेत जैसी चीज़ें होती नहीं हैं और लास्ट कभी ऐसा हुआ हो कि किसी पर प्रेत सवार हुआ हो, ये ये 1934 की आखिरी घटना है जो लोग जानते हैं। उसके बाद कभी प्रेत किसी पे सवार हुआ हो ऐसा नहीं है। मैंने उसको बोला कि आप साइकेट्रिस्ट के पास जाओ, शायद आपको कुछ लाभ मिले, लेकिन उन्होंने बड़ा इंसिस्ट किया कि नहीं, आपको एक बार देखना चाहिए। अभी क्या है कि आप किसी को कितना भी समझा ले, लेकिन जिसके घर में प्रेत बाधा होगी, जिसके घर में सिर्फ ये डर भी हो कि उसके घर में भूत है, वो समझने से नहीं समझेगा, वो तभी समझेगा जब वो आपके सामने बैठेगा। और उसको एक ऐसा आदमी चाहिए था जो उसको लगे कि हाँ ये मास्टर है, ये सामने से देखकर मुकर जाए। और हमने उनको बुलाया आश्रम में, और वो औरत बैठी हमारे सामने और उन्होंने बोला कि मेरे दिमाग में एग्जैक्ट नहीं पाँच छः आवाज़ें आती हैं जो मुझे कुछ करने से मना करती हैं, जो मुझे कुछ कहने से मना करती हैं, जो मुझे कुछ ऐसे कृत करवाती हैं जो मुझे नहीं करना चाहिए। जैसे जैसे उस महिला से बात कर रहा था, ये मेरे दिमाग में पुख्ता होता जा रहा था कि ये पक्का एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है, चाहे तो इसको इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, इसको घर वाले अटेंशन नहीं दे रहे हैं, या कोई ऐसा काम है ये नहीं करना चाहती है, इसलिए ये भाग रही है। देखो क्या होता है, जब आप आध्यात्मिक नहीं होते और ज़्यादा पढ़े लिखे होते हैं ना, तो आप किसी भी सिचुएशन को उस किताब में बांधना चाहते हैं कि इस लॉजिक में ये सिचुएशन सेट कर रहा है तो यही सत्य है। सत्य क्या है ये जानने की कोशिश नहीं करते, बस सेट करना चाहिए लॉजिक पर। मैं वही बैठ के कर रहा था, उससे बात करते करते मैं अपने कॉपी पे नोट्स बना रहा था और मैंने बोला <clears throat> कि ऐसा होता नहीं है, आप जो बोल रही हैं मल्टीपल पोजीशन का केस, ऐसा भी कुछ नहीं होता है। अब मेरे होश उड़ने वाले थे थोड़ी देर में। तो जब आप रिसर्च करोगे ना तो आप लोगों को ट्रिगर करने सिखाया जाता है। ट्रिगर करने का मतलब होता है कि किसी को गुस्सा दिलाना। जैसे आप किसी भूताह स्थान पर गए हैं, आपके मशीनों पे भूत रिस्पॉन्ड नहीं करते तो उनको गुस्सा दिलाया जाता है। तो वैसे ही मैं मैंने कुछ कुछ ऐसी बातें बोली कि ये इमोशनली जो है मतलब एक्साइटेड हो जाए, और बिल्कुल वैसा हुआ। और फिर उसके चेहरे पे एक बिल्कुल शांत भाव आ गया।
बिल्कुल आराम से वो बैठ के मुझे देख रही है, मुस्कुरा रही है, मैं कुछ भी बोल रहा हूँ वो कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही है। फिर ओपनिंग हुआ, पहली आवाज़ थोड़ी हटी हुई और उड़िया थे, बंगाली में बोलना उसने शुरू किया। तो थोड़ा बहुत बंगाली मुझे आता है, झारखंड बॉर्डरिंग एरिया का हूँ तो। तो पहली जो थी वो उसने खुद को विधवा बताया कि मैं एक विधवा हूँ और मैं इसके साथ पिछले जन्म से हूँ। अच्छा, जैसे मैंने पिछला जन्म सुना ना, मैं समझ गया कि ये फिर वही पिक्चर की कहानी है जो सीरियल लोग देखते हैं। इसके बाद एक बच्चे की तरह वो बात करे और बोले कि मैं इसका बेटा हूँ, मैं अपाहिज था, छोटा था, इसकी मृत्यु हो गई, उसके बाद मैं इससे मिल नहीं पाया, अभी बहुत हाल में ये मुझसे मिलने आई तो मैं इसके साथ हो गया हूँ। और तीन भूली भटकी आत्माएं जिसको इससे कोई मतलब नहीं था, लेकिन उनको एक रास्ता दिखा कि शायद अब यही मुक्ति का मार्ग है और इसके साथ वो चल दिए। मुझे समझ में नहीं आ रहा था ये चल क्या रहा है। मैंने ऐसे लोगों को देखा था जिनके आँख का रंग बदल जाता है। तो आँख का रंग बदलना आप लोगों ने टीवी में देखा होगा, लेकिन ये भी एक साइकोलॉजिकल फिनोमिना होता है जिसमें आँख बदलता है। अभी देखो अभी क्या है इसमें, पढ़ा लिखा हूँ तो पढ़े लिखे की कसौटी पे आपको बता रहा हूँ, लेकिन इसी का एक सुपरनैचुरल वर्जन भी होता है, एक पैरानॉर्मल वर्जन भी होता है। ऐसे लोगों को देखा था जिसके आवाज़ें बदल जाती हैं, ऐसे लोगों को देखा था जो पाँच दस लोगों को ऐसे पटक देते हैं, ऐसे लोगों को देखा था जो दीवार पे चढ़ने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये बिल्कुल नया था, ये फिल्मी था। ये पाँच छः आवाज़ों में बात कर रही थी, पाँच छः टोनैलिटी में बात कर रही थी। ये कभी बिल्कुल बंगाली विधवा की तरह बात करे मुझसे, कभी बिल्कुल छोटे बच्चे की तरह बात करे मुझसे। वो बताए कि ऐसा है कि ये तो मेरी माँ है, मैं तो इसका शरीर नहीं छोड़ने वाला। कोई बताए कि अरे मैं तो अपने घर के बाहर बैठा था, ये आई थी तो मैंने इसकी सवारी कर ली, मुझे लगा कि यही मुझे पार घाट लगाएगी। कोई बोले कि ये घूम रही थी, मुझे सुंदर लगी तो मैं मैंने सवारी कर ली। कोई बोले कि इसने पिछले जन्म में मुझसे पैसा लिया था, इसने पैसा नहीं चुकाया, मैंने देखा तो इसको पकड़ लिया। तो भूतों की कहानी समझ में आ रही थी, लेकिन इस औरत की कहानी नहीं समझ में आ रही थी कि ये जो इसने पांच कैरेक्टर बनाए, ये बनाए कैसे। फिर मैंने उन लोगों को बोला कि ठीक है, आपसे बात हो गई, आप यहाँ से जाओ। ये करीब एक घंटे ये पूरा जो कहानी है ये चला।
उसके बाद फिर बात शुरू हुई तो उसके हस्बैंड ने मुझे बोला कि आप तो सर्टिफाइड हिप्नोटिस्ट भी हैं। मैं बोला हूँ। तो बोला आप इसको हिप्नोसिस करके ठीक कर सकते हो क्या? मैंने बोला हिप्नोसिस करने का इसमें कुछ है नहीं, ये तो साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है, आप इसको काउंसलिंग में लेके जाओ तो शायद ठीक हो जाए। तो उसने बोला नहीं, ऐसा ऐसा विषय नहीं है, इसको हम हम ऐसा कुछ प्रक्रिया में ले गए थे जो मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। तो मैंने बोला आप जब आप पूरी बात नहीं बताओगे तो होगा नहीं। और तब तक ये औरत फिर से अपना झूमना वूमना इसने शुरू कर दिया। तो मैं समझ गया कि अभी फिर ये अपना नाटक शुरू करेगी, कभी बच्चे की आवाज़ में, कभी बूढ़ी की आवाज़ में, कभी किसी की आवाज़ में, कभी किसी की आवाज़ में। तो उस समय उस औरत ने बोला कि ये आई थी हमें लेने। तो मेरा दिमाग थोड़ा एक मिनट के लिए सुन्न हो गया। मुझे ऐसा लगा कि ज़रूर ये महिला किसी न किसी तांत्रिक प्रक्रिया का भाग रही है और ये प्रेत सिद्धि वाला चक्कर है। <clears throat> मैंने सोच लिया कि इसको जल्द से जल्द मतलब साष्टांग प्रणाम करूं, दंडवत करूं और भेज दूं। मैंने बोला मैं आपके ऑरा का क्लियरिंग कर देता हूं, ठीक है, अगर कुछ आपके शरीर में लैच होगा तो वो चला जाएगा। लेकिन वो ना मानने वाली थी ना <clears throat> उसका पति, उसके उसके पति को लग रहा था कि नहीं ये आदमी गलत है जिसके पास हम आ गए। तो उसने बोला कि आपके वेबसाइट पे लिखा आप हिप्नोसिस करते हो, आप क्लेंजिंग करते हो, फिर आप क्यों नहीं कर पा रहे, आप समझ क्यों नहीं पा रहे हो मामले को। मैंने बोला मैं मामला समझ रहा हूँ, ये मामला प्योर साइकोलॉजिकल है। अगर आप ये बताना चाह रहे हैं कि ये किसी तांत्रिक सिद्धि में थी और इस, इनके पास प्रेत है, तो मैं इन सब बातों को नहीं मानता। बोला नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। अब इनके साथ हुआ ये था जो उन्होंने बाद में बताया कि ये पास्ट लाइफ रिग्रेशन करा के आई थी, क्योंकि इनको सपने बुरे बुरे आते थे। भारत क्या है ना कि बहुत जल्दी किसी भी चीज़ से अटैच हो जाता है, मतलब जो जिस चीज़ का प्रचार देने लगे टीवी पे, जो सीरियल चलने लगे, लोग उस पर विश्वास करने लगते हैं। तो उस समय की बड़ी हिट कॉमोडिटी थी और बड़ी दुकानें खुल गई थी <clears throat> पास्ट लाइफ रिग्रेशन पे। तो इनका ऐसा मंतव्य था कि ये औरत जब पास्ट लाइफ रिग्रेशन में गई और पास्ट लाइफ रिग्रेशन में जिन जिन कैरेक्टर्स के बारे में इसने देखा वो सब इसके साथ आ गए, क्योंकि इसका ऑरा बहुत कमज़ोर था।
मैं मन में मुस्काया। मुस्काने के पीछे कारण ये था कि बहुत सारा ट्रेड सीक्रेट होता है जो मैं अभी आपको भी नहीं बताऊंगा। तो ये पास्ट लाइफ रिग्रेशन में आत्माओं का आना, ये जो था, ये लॉजिक समझ के परे था। फिर उन्होंने उस व्यक्ति से बात कराई जिसने इनका पास्ट लाइफ रिग्रेशन कराया था। तो उसने बोला कि नॉर्मल न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग से इनको हमने इंड्यूस किया था, लेकिन ये हिप्नोसिस में नहीं गई थी, ये कुछ और ही मतलब एक दूसरे लेवल पर खेल रही थी। और हर बार इनके साथ ऐसा लग रहा था कि ये पजल्स हैं। मतलब अगर कोई पास्ट लाइफ रिग्रेशन में जाता, वो नॉर्मल जैसे एक आदमी टीवी देख करके आपको जैसे संजय बताता होगा ना धृतराष्ट्र को, उस तरीके से लोग बताते हैं पास्ट लाइफ रिग्रेशन में कि ये देख रहा हूँ, वो देख रहा हूँ। तो वो पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरेपिस्ट ने बताया कि ये जो औरत है, ये फ़ोन पे बात हो रही थी, ये जो औरत है इस ये पास्ट लाइफ में गई नहीं थी, ये टेबल पर इसने ऐसा मतलब तांडव मचाया था कि ये बार बार पजस हो रही थी। अब कहानी थोड़ी थोड़ी समझ में आने लगी कि इसके साथ हुआ क्या है। कई बार क्या होता है, इस औरत का और भी स्पिरिचुअल बैकग्राउंड रहा था, तो ये कुछ ना कुछ स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करते रहती थी। और जब आप स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस ज़्यादा करते हो ना, तो आपका भले चक्र जागृत हो जाए, आपका भले नेत्र खुल जाए, आपका भले शील्ड खुल जाए, आप हो सकता है अगले डायम-, दूसरे डायमेंशंस को देखने लगो, लेकिन इससे कहीं भी तय नहीं होता है कि आप उसको संभाल लोगे। तो इनकी कहानी ये थी कि ये एक बहुत ही भारत के प्रभावशाली गुरु के, जो बड़ा लाखों लोगों की जो दीक्षा होती है, उस दीक्षा में जाने के बाद इन्होंने कुछ-कुछ ध्यान योग किया था। और ध्यान योग में इनका जो अपना शील्ड था, इनका जो अपना ऑरा था, उसके उड़ गए थे चीथड़े। और जब इनको इंड्यूस कराया गया हिप्नोसिस में, तो ये सीधे संपर्क में आ गई जो आसपास की आत्माएं थी उससे, और उन्होंने इनके ऑरा को कब्जा कर लिया। जब इतना समझ में आया, देखो प्रेत शरीर में प्रवेश करता है, भूत सिर्फ आपको इन्फ्लुएंस करता है। इनके साथ हुआ ये कि ये किसी और के अधिकार क्षेत्र में प्रवेश कर गई, मतलब किसी और दुनिया में प्रवेश कर गई उस इन, उस इंडक्शन के माध्यम से, और इनको खुद को बचाना नहीं आता था। तो ये जो प्रेत थे या ये जो भूत थे, आप इनको किसी भी नाम से बोलो, इन्होंने इनको जकड़ा कि इसके माध्यम से ये पास कर जाएंगे, ये जो भी योनि में जीवित हैं, और उसके बाद इनको तरीके तरीके से तंग करने लगे। तो उस समय तो मैं मंत्रों का बहुत प्रयोग नहीं करता था, एक गायत्री मंत्र का प्रयोग करता था। गायत्री मंत्र से जितना कर पाया, करने के बाद क्रिस्टल से <clears throat> जिसको इटर्नल स्वीप बोलते हैं, इनके ऑरा को क्लीन किया, इनका बंधन किया और फिर इनको छोड़ दिया। उस दिन के बाद कभी भी ये संपर्क में नहीं आए। एक बार बहुत बाद में आए थे, इन्होंने बोला अब ठीक, अब पुरानी समस्या सब ठीक हो गई है, बस थोड़ा धन का अभाव है तो उसके लिए कुछ कर देते हैं। मैंने बोला उसके लिए काम करो। किसी भी चीज़ को देख के जो सुपर नेचुरल या पैरानॉर्मल हो उसकी तरफ कूद के नहीं जाना चाहिए। जब आप हिप्नोसिस में जाते हैं तो आप अपने अधिकार क्षेत्र को, अपने शरीर के अधिकार क्षेत्र को, अपने मन के अधिकार क्षेत्र को, अपने प्राण के अधिकार क्षेत्र को, अपने उपप्राण के अधिकार क्षेत्र को, अपने चक्रों के अधिकार क्षेत्र को, अपने कोशों के अधिकार क्षेत्र का आप उल्लंघन करते हैं और तब आप एक ऐसी दुनिया में जाते हैं जहां आपका अधिकार नहीं है, जहां आपका प्रवेश वर्जित है। वहां अगर जाते हैं तो उससे पहले आप इतने सिद्ध होने चाहिए कि आपको वहां पर प्रवेश मिले, पहला विषय। दूसरा विषय कि अगर आप वहां जाते हैं, वहां किसी भी तरीके की कोई घटना दुर्घटना होती है तो उसको संभालने के लिए आप सक्षम होने चाहिए या जो आपको उस दुनिया में ले जा रहा है वो सक्षम होना चाहिए। तीसरा और बहुत ज़रूरी बात, अगर ये दोनों चीज़ आपके साथ नहीं है तो आप समझ लीजिए कि आप वहां से सिर्फ झूठ, क्या झूठ, फिर से सुनिए, सिर्फ झूठ और परेशानी लेके लौटेंगे। आज के लिए इतना ही। जिनको पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है वो मेरे पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। नंबर है nine four three one one eight eight five eight five. इसमें जो sadhna का शुरुआती आसन, बंधन, मंत्र होता है, जो Bhairava जी की साधनाएं होती है, वो हम कराते हैं। तीन महीने का काल है। Nine four three one one eight eight five eight five इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। हमारा वेबसाइट है W W W dot Aghor Tantra Rahasya dot com. Direct बात करने के लिए कॉल मी फॉर ऐप पर लॉग इन करिए, उस पर Rudranath at C M four search करेंगे तो आपका मेरा, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। आज के लिए इतना ही। भगवान Bhairava आप सभी की रक्षा करें, आपको सुध बुद्धि दे, ऐसी मेरी कामना है। आप सभी को आदेश आदेश Alakh Aadesh!